नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए अब हम कुछ विशेष प्रकार की रचनाएँ देखें त्रिभुज से ही संबंधित। तो सबसे पहले हमसे कहा गया है कि एक ऐसे त्रिभुज की रचना करें जिसकी आधार भुजा एक आधार कोण और शेष भुजाओं का योगफल दिया गया हो। इसको अच्छे से समझने के लिए आइए हम एक प्रश्न यहाँ पे ले लेते हैं और प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि एक त्रिभुज की रचना करें जिसकी भुजा BC 6 सेंटीमीटर है, यानी अगर हम एक रफ फिगर बनाएँ तो BC की लंबाई हमें 6 सेंटीमीटर दी गई है, कोण बी हमें 60 डिग्री दिया गया है और ये बताया गया है बी ए अगर ए कहीं यहाँ पे है और ए सी की जो पूरी दूरी है वो कितनी है, 9 सेंटीमीटर है। तो आप यहाँ से एक बात ये बिल्कुल साफ देख सकते हैं कि ये जो ए है वो इस सी से और इस किरण का जो दूसरा यहाँ पे बिंदु है उससे बराबर होगी। और हमें ये पता है कि अगर हम ऐसे किसी बिंदु को ढूंढ रहे हैं जो कि दो बिंदुओं से बराबर दूरी पर हो, समदूरस्थ हो, तो वो उसके कहाँ पे होगी, समलंब द्विभाजक पर। तो इस प्रकार से हम इस रेखा को और सॉरी इस बिंदु को और इस बिंदु को जोड़ करके इसका एक समलंब द्विभाजक बनाएँगे और वो जिस बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगा वो हमें तीसरा शीर्ष मिल जाएगा। तो यानी कि अगर मैं त्रिभुज की बात करूं कि त्रिभुज की रचना ए बी सी हमें इस प्रकार से मिलेगी। आइए इसकी फेयर रचना करते हैं हम। तो फेयर रचना करने के लिए सबसे पहले एक त्रिभुज की रचना करें जिसकी भुजा बी सी छह सेंटीमीटर है। तो आप सबसे पहले बी सी छह सेंटीमीटर बना लीजिए, ठीक है। मैं यहाँ पे स्वयं ही रेखाएँ लेकर के बना रही हूँ, आपको पटरी का प्रयोग करके बनाना है। तो सबसे पहले आप बी सी को 6 सेंटीमीटर लंबा बना लीजिए। यदि आप ये कर चुके हैं तो अब आप बी पर एक 60 डिग्री का कोण बनाइए और कोण की रचना करनी है, चाँद से नहीं बनाना है, नापने के लिए चाँद का प्रयोग कर सकते हैं।
जब आप ये साठ कोण, साठ डिग्री का कोण बना लें, इसके बाद आप क्या करें, नौ सेंटीमीटर की एक यहाँ पे आप चाप लगाएँ। तो चूँकि ये छः सेंटीमीटर जो है वो बहुत लंबा लग रहा है नौ सेंटीमीटर के लिए तो मैंने यहाँ पे इसको छः सेंटीमीटर कर लिया और अब ये नौ सेंटीमीटर यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको बी एक्स कह लीजिए और ये इसकी लंबाई कितनी है, नौ सेंटीमीटर। मैं पुनः दोहरा देती हूँ कि मैंने बी सी छः सेंटीमीटर बनाया, इसके ऊपर साठ डिग्री की एक किरण बनाई और उसके ऊपर एक चाप बना ली जो कि नौ सेंटीमीटर की है। अब मुझे कोई एक ऐसा बिंदु चाहिए जो कि मुझे शीर्ष ए दे दे और शीर्ष ए मुझे कहाँ मिलेगा, जो कि एक्स और सी से समदूरस्थ हो। तो एक्स और सी से समदूरस्थ मुझे एक बिंदु चाहिए, इसका मतलब मैं अगर सी और एक्स को जोड़ दूं और फिर यहाँ पे इसका क्या बना दूं, समलंब द्विभाजक। उसके लिए मैं सी पर अपने धातु की नोक को रखूंगी और यहाँ पे त्रिज्या जो है वो सी एक्स की आधी से ज़्यादा लेते हुए एक चाप यहाँ और एक चाप यहाँ पे लगाऊंगी, फिर एक्स से एक चाप यहाँ और एक चाप यहाँ पे लगाऊंगी। और जब मैंने इन दोनों ही चापों को जोड़ते हुए एक यहाँ पे रेखा जोड़ी तो मेरे पास जो ये बिंदु आई ये मुझे बताएगी कि ए एक्स और ए सी की दूरी बराबर है और आप देख सकते हैं कि आपके पास त्रिभुज ए बी सी यहाँ बन करके आ गया। अगर मैं आपको एक बार यहाँ पे हाईलाइट करके दिखाऊं तो कौन सा त्रिभुज है, ए बी और सी, ये वाला त्रिभुज की बात यहाँ पे हो रही है जो कि हमने यहाँ पे बना लिया। तो मुझे आशा है आपको ये रचना अच्छे से समझ में आई होगी।